नमस्कार दोस्तों अब यदि आपको कोहार में कोई गिफ्ट मिलता है तो वहें आपके गिफ्ट कैसा है आपके लिए सुभे या शुबे जारिये इस वीडियो के दौरान यदि आपको कोहार में कोई हिंसक चौनवलन की से चीता या बाग से रेट कोई भी उपहार या फिर मुर्ती मिलती है तो समझ लिजे कि देने बादा आपका बहला नहीं चाता नमबर दो यदि आपको पहार में कोई भी टूपता हुआ जहाज की कोई पेंटिंग मिले या फिर टूपता हुए जहाज की कोई मुर्ती मिले और उसे आप अपनी घर में रगाते हैं तो वह भी शुब नहीं मानी जाती है कहा जाता है ऐसी चीजें आपके घर में नाका रातमता को बढ़ाती हैं साधी आपके जिन्दीही में जो भी आपको उन्नती के अफसर देने वाले होंगे वह भी बंद हो जाएंगे अजिया आपको पहार में चापु मिलता है और है आप चाु अपने घर में रख लेते हैं तो वह शुब नहीं माना जाता है ना तो चापु आपको लेना चाहिए और नहीं गिफ्ट करना चाहिए कहा जाता है यह आपके घर के सदस्यों के बीच में कढ़ा पैदा करता है आले वस्त्रूप को भी कभी भी किसी के उपहार में नहीं देना चाहिए चाहें वह जनमदीन हो या फिर सादी की सालगिरा हमिर्शा देखा जाता है किसी ना किसी अफसर पर उन्हें कोई ना कोई उपहार देते हैं तो कोशिश यह करें कि उन्हें अच्छे उपहार दे ताकि उनकी जिंदगी में उनने दिख्या अफसर मिले कभी भी आप काले कपड़े किसी को किफ्ट ना करें क्योंकि वह बहुत ज़्यादा परिशानिया लेकर आता है आपको स्वास्ते के लिए भी बहुत ज़्यादा दिक्कते देता है या फिर आपके माज़ी किसी तरी पर भी परभाव बढ़ सकता है तो यह है वह उपार जो आपको गिफ्ट में ना तो देने हैं और ना ही लेने ह कर दा सकता है मेरी इस वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें